मैं हूँ आपके सारि दिंवाद्टूर्टुर्प recognizes. Bollywood में historical films इन दिनों काफी डिमान्ड हुए हैं ऐसी फिल्मों को और्डिन्स काफी पसंद करती है लेकिन historical films के चलके फिलंवेकर्स को काफी विबाद ओंका सामना भी करना पड़ता है जिसका सबसे बड़ा सबूत है पदमावर और बाजी राओ मस्तानी इन फिल्मों के गलीज के टाइम काफी बवाल मचा था लेकिन फिर भी फिल्मेकर्स ओडियन्स के लिए ऐसी फिल्में बनाते रहते हैं एक बार फिर ऐसा ही होने जा रहा है खबरों की माने तो यश्राज फिल्म्स के मालिक आदित्य चोप्रा प्रित्वी राज चोहान की कहानी को परदे पर दिखानी की त्यारी कर रहे हैं बता दें कि प्रित्वी राज चोहान का जनम साल 1168 में हुआ था वो अजमेर के राजा सोमेश्वर चोहान के बेटे थे प्रिश्पी राज चोहान को एक योध्धा राज़ के रूप में जाना जाता था बताया जा रहा है कि इस फिल्म में अक्षे कुमार प्रिश्पी राज चोहान के रोल में नज़र आ सकते हैं ये एक मेगब बजट वाली फिल्म होगी जिसे यश्राज फिल्म्स और चानक्य और पिंचर जैसे टीवी शोव और फिल्म में बना चुके एक डॉक्टर चंदरप्रकार श्रिवेदी साथ मिलकर बनाने वाले हैं मीडिया रिपोर्ट की माने तो पहले इस फिल्म में प्रिश्वी राचोहान के रोल के लिए रंवीर सेंग को कास किया जा रहा था लेकिन बात नहीं बन पाई जिसके बाद मेकर्स ने अक्षे को इस फिल्म के लिए साइन दिया है बता दें कि जल्दी कंद्ना रुनौत की फिल्म मनी करनी का रिलीज होने वाली है ये फिल्म राणी लक्ष्मी बाई की जिंदगी पर बेस्ट है सिलाल इस फिल्म की शूटिंग चल रही है वहीं अब अक्षे भी प्रित्वीरा चुहान बन कर आने वाले है ऐसे में देखना दिल च्रस्ट रहेगा कि इस फिल्म में अक्षे के अलावा और कौन कौन से स्टार्स को फिल्म के लिए कार्टिया जा सकता है वैसे आप अक्षी को प्रित्वीराद चुहांग के रोल में देखने के लिए कितने एक्साइटिट है हमें कमेंट करके जरूर बताएं